नमस्कार, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ NEWS 18 के हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में। और भाग्यम के इस विशेष सेगमेंट में जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरिकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं एक से लेकर नौ मूलांक तक की, जिससे हमें ये पता चलता है कि आज का दिन किस तरह से हमारा गुजरेगा, किस प्रकार के हर्डल्स हमारे सामने आ सकते हैं, चैलेंज हमारे सामने आ सकते हैं, और जो गाइडेंस आती है उससे हम ये समझते हैं कि हमें आज के दिन को कैसे, अ, बिताना है और अपने चैलेंजेस को किस प्रकार से ओवरकम करना है। तो यदि आपको नहीं पता कि कौन सी है आपकी रीडिंग या कौन सा होगा आपका मूलांक, तो मैं आपको एक उदाहरण देकर समझाना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 12 यानी कि 12, तो 1 और 2 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 3। 3 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 25 दिसंबर 2023। आज की तारीख 25 यानी 2 और 5 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 7। नंबर 7 जो अंक है उसके स्वामी है केतु। तो आज क्या इंपैक्ट होगा 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, आइए हम जानते हैं। लेकिन आज एक बहुत विशेष बात मैं आपको केतु की बताती हूँ। पता है राहु केतु से बहुत सारे लोग जो है वो भयभीत होते हैं, डरते हैं, लेकिन केतु की एक विशेषता ये भी है कि केतु आपकी कुंडली में कहाँ पर प्लेस्ड है उससे आप ये पता लग सकता है, आपको लगा सकते हैं कि इस जन्म में क्या आपका मार्ग जो है वो मोक्ष का है या निर्वाण का है। तो कुल मिला के ये बहुत ही पावरफुल प्लैनेट है। लेकिन आज मैं आपसे सिर्फ इस प्लैनेट की बात नहीं करूंगी। कार्यक्रम की शुरुआत में मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देती हूँ, आप जानते हैं। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ आभा मंडल यानी कि ऑरा के बारे में आपने सुना ही होगा। और ये जो चीजें आप देख रहे हैं ना, इसे कहते हैं एल रॉड या ऑरा स्कैनर। इससे हम क्या करते हैं कि किसी व्यक्ति के आभा मंडल को जो है नापते हैं। लेकिन आगे मैं इन विषयों के बारे में आपको और एपिसोड्स में बताऊंगी, क्योंकि हमारे कार्यक्रम का समय थोड़ा कम होता है। तो आज मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगी कि ऑरा यानी कि आभा मंडल क्या होता है। कभी भी आप नोटिस कीजिएगा या आपने सुना होगा, समझा होगा कि हर किसी चीज से एक प्रकार का विकिरण निकलता है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे मोबाइल फोन, उसके अंदर कोई वायर तो लगी हुई है नहीं, लेकिन उसके बावजूद जो रेडिएशंस निकलते हैं उससे हमारी बातचीत होती है और हम एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। ठीक उसी प्रकार से हमारे ह्यूमन बॉडी से भी, जैसे दुनिया में हर चीज़ की एक एनर्जी होती है, ठीक उसी प्रकार से हमारे शरीर भी, हमारे शरीर में कुछ संवेदनाएं होती हैं, वाइब्रेशंस होती हैं, और जिसकी वजह से एक प्रकार का जो ऊर्जा है, जो एनर्जी है, वो हमारे शरीर से बाहर की ओर बहती है। अब ये जो ऊर्जा है इसे कहा जाता है, इंग्लिश में कहा जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। और यही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आभा मंडल कहलाता है, अगर मैं साधारण भाषा में बात करूं तो। अब ये आभा मंडल जो है ये कैसे चेक किया जाता है, इसकी महत्वता क्या है, ये मैं आपको अपने कल के एपिसोड में बताऊंगी। आइए बिना देर किए हमारे आज के कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं। और आज यानी कि 25 दिसंबर 2023 को कैसा गुजरने वाला है आज एक से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों का दिन। लेकिन कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले एक बार आप सभी हमारे क्रिश्चियन भाई बहनों को हमारे पूरे चैनल और पूरी टीम की ओर से क्रिसमस की ढेरों शुभकामनाएं। आइए जानते हैं मूलांक एक के लिए परमात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं एंजल एंसेस्टर्स के माध्यम से। और मूलांक एक के लिए कार्ड आया है ट्रैवलर का। आपको कहा जा रहा है कि जो आज का दिन है वो यात्रा का योग है। कार्ड तो क्लियर कह रहा है। अब ये जो यात्रा है ये आपके लिए सुखदाई हो सकती है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि आज के दिन आप अपने जो आपका बेसिक जो मूल प्रोफेशन है उससे हटकर आप एक अदर प्रोफेशन को या अपने पैशन को अपने जिंदगी में शामिल करें। आप कुछ भी एक बदलाव की ओर आज आपका दिन दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि आपकी विचारधारा में परिवर्तन हो, हो सकता है कि आज से पहले आप जो डिसीजन लेने वाले हो सडनली आज वो आपका चेंज हो जाए। तो कुल मिला के आज का दिन जो है वो स्थान परिवर्तन का है, यात्रा का है, विचारों के परिवर्तन का है। तो इस चेंज का स्वागत करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 25 दिसंबर 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है हंटर का कार्ड है। देखिए जब ये कार्ड आता है ना तो स्वाभाविक सी बात है, आपसे कह रहा है कि अपने ध्यान को बाहर की दुनिया में ना लगाएं, बल्कि खुद का आज स्वाध्याय करें। अब स्वाध्याय करने का अर्थ होता है अपने बारे में वास्तविकता को जानना और खुद को बेटर बनाना। लेकिन ये तभी संभव है जब बिल्कुल भी अहंकार ना हो। तो आज आपको कहा जा रहा है मूलांक दो के जातकों को ईगो से बच के रहें और अपनी कमियों को देखें और सुधारें। आप किन चीजों से डरते हैं, तो कहते हैं डर के आगे जीत है। तो कुछ ना कुछ ऐसी परिस्थिति का निर्माण आज हो सकता है कि आपके जो फियर्स हैं, आपकी जो इनसिक्योरिटीज हैं, वो आज आपको बाहर निकालने का मौका मिलेगा। लेकिन ये कैसे संभव है? ये तभी संभव है जब इतना सा भी ईगो ना हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 दिसंबर 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, देखिए कार्ड रिपीट हुआ है, हंटर का कार्ड है। स्वाभाविक सी बात है कि मूलांक तीन के जातकों से भी आज कहा जा रहा है कि किसी भी प्रकार की इनसिक्योरिटी से आज अपने आप को आपको मुक्त रखना जरूरी है। अब ये जो इनसिक्योरिटी है ये किसी प्रकार की हो सकती है, आपके करियर को लेके हो सकती है, रिलेशनशिप को लेके हो सकती है, आपकी लाइफ को लेकर हो सकती है, मनी को लेकर हो सकती है। तो आपको क्या करना है, आज इसका सामना करना है, भागना नहीं है परिस्थिति से, बल्कि आज आपको सिचुएशन का सामना करना है। और आप तो जानते ही हैं कि आपको बता रखा है कि किसी भी प्रकार से आपको कॉन्फिडेंस कम लगता है तो कुछ मत कीजिए, हनुमान जी का ध्यान कीजिए, मंदिर जा सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, अन्यथा हनुमान जी का स्मरण करें और हनुमान चालीसा का पाठ जो है वो जोर जोर से करें। Automatically you will feel the energy inside you. आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज यानी कि 25 दिसंबर 2023 को क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है she wolf का कार्ड है। कहा जा रहा है बहुत ज्यादा विक्टिमहुड में आप जी लिए। अगर किसी भी प्रकार से आपको लगता है कि आपको लोगों को जवाब देना चाहिए लेकिन नहीं दे पाए, सोचा कहीं सामने वाले को बुरा ना लग जाए, तो आज आपको ना अपने इस कंफर्ट जोन से बाहर निकलना है कि उसको बुरा ना लग जाए, लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे। आज के दिन जितना ज्यादा आपकी फियरलेस एनर्जी होगी, जितनी ज्यादा फायरी एनर्जी होगी, उतना ही ज्यादा आज आप गेन करेंगे। सच बोलें, अपने कम्युनिकेशन को स्पष्ट रखें, जितना क्लियर बोलेंगे उतना ही क्लियर भीतर से भी महसूस करेंगे, उतनी ही अधिक ऊर्जा महसूस करेंगे। तो आज का जो दिन है वो भीतर की दबी हुई नेगेटिविटी को बाहर निकालने का है, अपनी इच्छाओं को बाहर निकालने कर उसको पूरा करने का है। और यदि किसी भी प्रकार से कम्युनिकेशन क्लियर ना रहा हो तो स्पष्ट रूप से अपनी बात को कहने का है। लेकिन एक बात क्या ध्यान रखनी है कि जो भी चीज आप प्रकट करें वो प्रेम और करुणा के भाव में हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज यानी कि 25 दिसंबर 2023 को हमें क्या गाइड कर रहे हैं। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है एयर गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं आपको अगर आपके मन मुताबिक सक्सेस नहीं मिल रही है या किसी प्रकार की कोई परेशानी आ रही है तो उसके लिए किसी व्यक्ति को बदलने की आपको ज़रूरत नहीं है। करना क्या है कि आपको केवल खुद के विचारधाराओं में आज परिवर्तन लाने की आवश्यकता है। कभी-कभी आप नोटिस कीजिएगा कि बहुत बड़े बदलाव की ज़रूरत नहीं होती, हमारे थॉट प्रोसेस में थोड़ा सा चेंज हमारी सिचुएशंस को, हमारे मूड को बदल के रख देता है। तो आज का दिन ठीक आपको उसी प्रकार से केवल अपने थॉट प्रोसेस को बदलने में लगाना है, क्योंकि हो सकता है आप दूसरे की गलती समझ रहे हो लेकिन कहीं ना कहीं गलती हमारे भीतर ही आज हो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज एंजल एंसेस्टर्स के माध्यम से क्या गाइड कर रहे हैं आज 25 दिसंबर 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है लेडी का कार्ड है, एक महिला जो है वो आज आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल साबित होंगी। कहीं ना कहीं वो आपकी माता जी भी हो सकती हैं, आपकी वाइफ, सिस्टर हो सकती हैं, आपकी बॉस या कलीग भी हो सकती हैं।
आज एक महिला जो है वो आपको फुल सपोर्ट करेंगी आपके लाइफ के किसी भी कार्य के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको अपने पार्टनर का, महिलाओं का विशेष सम्मान आपको रखने की जरूरत है। किसी प्रकार से उनसे ना गलत तरीके से आपको व्यवहार नहीं करना है। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको धन लाभ हो सकता है। बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आपके करियर के लिए, आपकी ग्रोथ के लिए, वेल्थ के लिए आपको नई अपॉर्चुनिटी आज के दिन प्राप्त होगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 दिसंबर 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है, देखिए मून का कार्ड है, आज की तारीख का जो मूलांक है वो भी है नंबर सात, और आज का जो कार्ड है आपका नंबर सात वालों का वो आया मून। आज के दिन आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग रहने वाली है। अगर आपको लगता है कि आपके अंतर्मन आपको किसी कार्य को ना करने के लिए कह रहा है तो उसको मानिए कि उस कार्य को ना कीजिए। और अगर किसी व्यक्ति के साथ बात करने के लिए आपको बार-बार फोर्स हो रहा है, भीतर से आ रहा है कि आपको बात करना चाहिए, मे बी शायद आपका कार्य आगे बढ़े, किसी भी कार्य के लिए इंट्यूशन आ रहा है, स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन आ रहा है, वो कहते हैं ना वाइब्स, वो बहुत स्ट्रॉन्ग आ रही है, तो बिना सोचे समझे आज आपको आगे बढ़ जाना चाहिए। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि स्वप्न के माध्यम से या फिर एंजल आंसर्स के माध्यम से ब्रह्मांड आपके प्रश्नों का उत्तर आज आपको देगा। तो कुल मिला के अगर मैं बात करती हूँ ओवरऑल, तो आज आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। और स्पिरिचुअल ग्रोथ के साथ साथ चूंकि हर चीज हमारी उसी से कनेक्टेड होती है, तो जितना स्पिरिचुअल ग्रोथ में आज आप रहेंगे उतना ही ज्यादा आपकी जो पर्सनल लाइफ है, जो प्रोफेशनल लाइफ है, वो भी ग्रो करेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं 25 दिसंबर 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें कहा जा रहा है वॉरियर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी प्रकार के चैलेंजेस आपके समक्ष आ सकते हैं। हो सकता है ऐसा कोई कार्य आपके पास आए जो कि आपने पहले कभी किया ना हो और आपको डर लग रहा हो कि कैसे इस चैलेंज को मैं कंप्लीट करूंगी, कैसे इस काम को करूंगी, नया टास्क है, नई रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आपको कहा जा रहा है कि आप बहुत इजीली उसे ओवरकम कर लेंगे क्योंकि आपके साथ आज डिवाइन की ब्लेसिंग जुड़ी हुई है। बस आपको क्या करना है, आपको एक वॉरियर की तरह आगे बढ़ना है फुल कॉन्फिडेंस के साथ। और अगर किसी भी प्रकार से आप कॉन्फिडेंस को लूज करें तो आज अपने कार्य पर निकलने से पहले हनुमान जी के चरणों में आज आपको उनका आशीर्वाद ले लेना चाहिए और उनका जो सिंदूर है उसे अपने मस्तक पे, गले पर या फिर नाभि में या हृदय चक्र पर धारण करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज यानी कि 25 दिसंबर 2023 को हमें क्या गाइड कर रहे हैं।
और मूलांक नौ के लिए कहा जा रहा है एयर गार्डन का कार्ड है, आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, बहुत ही अच्छी ऊर्जाएं हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपके थॉट प्रोसेस की वजह से आपकी वो ऊर्जाएं ब्लॉक हो जाती हैं। कोई कार्य आप करने निकलते हैं, करते करते 99 पर पहुंच के जो है वो स्टक हो जाता है, सारी मेहनत कर लेते हैं और लास्ट मोमेंट पे आके उसका रिजल्ट आपको प्राप्त नहीं हो पाता है। तो उसके पीछे का जो मेन रीजन आज जो कहा जा रहा है वो है आपकी फियर बेस्ड एनर्जी, आपकी इनसिक्योरिटी। जो भी कोई कार्य आपने देखा होगा, the power of manifestation, the secret, अगर आपने सुना हो, जाना उसके बारे में, तो स्वाभाविक सी बात है आज आपके साथ वही चीज़ काम कर रही है। आज के दिन वही सोचें, वही करें जो वास्तविकता में आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। तो बेटर क्या होगा, अपने थॉट प्रोसेस में थोड़ा सा परिवर्तन आज लेकर आएं। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। एक बार फिर से हमारी पूरी टीम की ओर से आप सभी को मैरी क्रिसमस। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।